जय हिंद दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल Success Competitivequiz के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। तो आज का जो वीडियो जो होने वाला है वो बिहार सचिवालय मतलब बिहार एसएससी CGL 3 के बारे में होने वाला है। और हमारे चैनल पर आपको लगातार इस एग्ज़ाम से संबंधित वीडियो उपलब्ध कराए जा रहे हैं, तो आप वीडियो को लगातार देखिएगा। पीछे जितना भी प्रीवियस वीडियो, वीडियो बनाया गया है, ठीक है, तो उसे भी आप देख लीजिएगा ताकि आपको एग्ज़ाम में एक परफेक्ट नंबर आ सके। ठीक है, तो आज का हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन तक अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को बिल्कुल ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैक्सिमम जितना शेयर कर सकता है उससे जितना हो पाता है उतना शेयर कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, बाकी कुछ क्वेरी वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, तो फिलहाल हम लोग बढ़ते हैं आगे। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, आपको दिख रहा होगा टॉपिक्स में ऊपर में क्या दिख रहा है, महाजनपद युग, मगध साम्राज्य, धार्मिक आंदोलन और सिकंदर का आक्रमण। मतलब ये ज़्यादातर जितने भी टॉपिक्स है, खासकर महाजनपद, मगध साम्राज्य, सिकंदर का आक्रमण, ये एंशिएंट पीरियड का टॉपिक है। ऐसे भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपका सभी का एकुमुलेशन किया गया है, मतलब एक जगह पर किया गया है ताकि आपके लिए फ़ायदेमंद साबित है, हो सकता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित के आने का सही कालानुक्रम बताना है कि सही कालानुक्रम कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर, मतलब पहले नगर संस्कृति, उसके बाद लोहे का हल, उसके बाद आहत मुद्रा यानी चांदी के सिक्के, और उसके बाद सोने के सिक्के आए थे। ये इसका सही कालानुक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है, ये आपको बताना है। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसे ऊपर कर देता हूँ। तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा होगा। दो का राइट आंसर तो इसका सी नंबर हो जाएगा, एक दो चार। मतलब एक दो चार कहने का मतलब ये हो गया कि लोथल प्राचीन गोदी क्षेत्र है, उसके बाद सारनाथ बुद्ध का प्रथम धर्मोपदेश है, और उसके बाद चार नंबर नालंदा बौद्ध अधिगम की महान विद्यापीठ है। और आपको ये भी पता होगा कि नालंदा जो विश्वविद्यालय जो था उसका स्थापना कौन करवाया था, कुमार गुप्त प्रथम ने, और ध्वस्त कौन करवाया था, तो बख्तियार खिलजी ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़िए, आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप कौन सा है, तो पाली। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में प्राचीन भारत में गणतंत्र कहाँ था, तो गणतंत्र दो जगह पर था। ठीक है, ए और बी, मतलब शाक्य यानी कपिलवस्तु और लिच्छवी यानी वैशाली। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, प्राचीन भारत में निम्न में से कहाँ राजतंत्र हुआ करता था, तो सभी जगह पर राजतंत्र हुआ करता था, इनमें से सभी, मतलब ये होगा डी नंबर, कौशाम्बी, मगध और कौशल।
चलिए हम लोग सिक्स नंबर पर आगे बढ़ते हैं। सिक्स नंबर में क्या कह रहा है, निम्न राजाओं पर विचार कीजिए कि कौन सा बुद्ध के समकालीन थे। तो बताइए छः का क्या हो जाएगा, तो छः का तीन नंबर हो जाएगा, एक और तीन मतलब अजातशत्रु और राजा प्रसेनजीत। नेक्स्ट कह रहा मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा वैशाली। नेक्स्ट कह रहा है कि सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर किस वंश का शासन हुआ करता था, तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक नंबर मतलब नंद वंश का, ठीक है। और नंद वंश का अंतिम शासक कौन था, तो घनानंद था, ठीक है, जिसे आप धनानंद भी बोलते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, क्या कह रहा है कि झेलम नदी के किनारे प्रसिद्ध वितस्ता का युद्ध किनके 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 किन शासकों के बीच में लड़ा गया है, तो नौ का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, ठीक है, पोरस और सिकंदर के बीच में। उसके बाद कह रहा सिकंदर भारत के जीते जीते बिना ही यहाँ से वापस क्यों लौट गया, तो दस का राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। उसके सैनिक लंबे समय से अपने देश से निकले होने के कारण थक गए थे, इस कारण उन्होंने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, कह रहा है कि भारत में सिकंदर की सफलता का कारण क्या था, ये आपको बताना है। तो ग्यारह नंबर का राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा। भारत में कोई केंद्रीय शक्ति उस समय नहीं थी और इस केंद्रीय शक्ति करने के लिए आचार्य चाणक्य ने बहुत प्रयास किया था और धनानंद को बहुत समझाया था, लेकिन उन्होंने क्या किया, उस इनका चाणक्य का बहुत बड़ा अपना अपमान कर दिया था, जिसके कारण से वे वहाँ से फिर मौर्य वंश का रास्ता आगे खुल गया, मौर्य वंश का प्रशस्त का रास्ता आगे खुल गया और उन्होंने एक महान शासक को जन्म दिया, एक महान शासक को गद्दी पर बैठाया, ठीक है, और अखंड भारतवर्ष का निर्माण किया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि गंधार कला शैली एक संश्लेषण है, किसका है, तो वो बताना है। तो बारह का डी नंबर हो जाएगा, भारतीय तथा यूनानी कला का। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, तो इसे याद रखिए, गंधार कला जो है भारतीय तथा यूनानी कला का ही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ना कि इनमें से मिलाना कि कौन सा सुमेलित है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा ये आप बताइएगा। तेरह, यानी ये क्वेश्चन नंबर तेरह है, तो इसका बताइएगा तेरह। तो तेरह का राइट आंसर तीन हो जाएगा, एक दो तीन चार, मतलब ठीक है, ठीक है। अंग कहाँ पड़ता है, तो भागलपुर और मुंगेर का क्षेत्र है। उसके बाद मगध है तो मगध पटना और गया वाला क्षेत्र है। कौशल है तो कौशल यानी अवध में। पंचाल मतलब बदायूं बरेली हो गया। उसके बाद मत्स्य यानी इलाहाबाद हो गया। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं।
आगे ध्यान दीजिए, नीचे कुछ प्राचीन राज्यों तथा उनकी राजधानी दिया गया है, तो उन्हें इनमें से कौन सा सही नहीं है वो बताना है। तो चौदह का दो नंबर जो है ना वो सही नहीं है, ठीक है, यानी अंग का चंपा है, पंचाल का कान काव्य कान्यकुब्ज है और मगध का गिरी गिरिव्रज है, ठीक है, बाकी वो सही नहीं है। आप बताइएगा उसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो वत्स का जो इसका राजधानी जो था कौशाम्बी था, ठीक है, वत्स की राजधानी कौशाम्बी। नेक्स्ट आइए, आगे आइए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। चौदह तक कंप्लीट हो गया। पंद्रह नंबर में कह रहा है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान और उसके बाद बड़े राज्यों का उदय का क्या कारण था। तो पंद्रह का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, उपरोक्त सभी, ठीक है, मतलब उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उपयोग। उसके बाद जनजातीय समाज के समाज ने अधिक व्यवस्थित जीवन का मार्ग प्रशस्त किया, व्यापार एवं वाणिज्य का उल्लेखनीय विकास। सोलह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत पर आक्रमण करने वाला पहला विदेशी कौन था। तो सोलह का एक नंबर हो जाएगा साइरस, ठीक है, ऑप्शन के ऑप्शन के हिसाब से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए सत्रह नंबर में कह रहा बिंबिसार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है ये बताना है। तो सत्रह का दो नंबर होगा, ये गलत है, बाकी सब सही है, ठीक है। मतलब उसका राज्यारोहण पंद्रह पंद्रहवें वर्ष में हुआ था, उसने गिरिव्रज की जगह राजगिरी के मगध की राजधानी बनाया था, जैन ग्रंथ में उत्तराध्ययन सूत्र के अनुसार वह जैन था, ठीक है, तो ये सब सही है। नेक्स्ट आइए, अजातशत्रु के संबंध में कौन सा कथन गलत है ये बताना है। तो अठारह का भी दो नंबर हो जाएगा, ठीक है, ये गलत है, मतलब सब सही है। उसने बिंबिसार मतलब अपने पिता की हत्या किया था, ये भी सब सही है। चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व से चार सौ इकसठ ईसा पूर्व तक उसका टोटल पीरियड चला था, लेकिन ये गलत है। साम्राज्य विस्तार के लिए उसे अपना पहला युद्ध वैशाली के भी ऐसा नहीं है, ठीक है, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। उन्नीस नंबर में कह रहा है कि बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा के चिकित्सा के लिए भेजा था। तो उन्नीस का हो जाएगा तीन नंबर, अवंती के राजा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, उदयन के संबंध में कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। तो बीस का राइट आंसर थ्री तीन नंबर हो जाएगा, ठीक है, मतलब उज्जैन के राजा को वो अनेक बार पराजित किया था, ये इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। इक्कीस हो गया। चलिए अब हम लोग इक्कीस बाईस, ठीक है, तेईस, उसके बाद बढ़ते हैं। कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है निम्न में से किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया था। तो इक्कीस का राइट आंसर जो होगा वो तीन नंबर हो जाएगा, शिशुनाग, ठीक है, शिशुनाग हो जाएगा। नेक्स्ट आगे कह रहा है शिशुनाग के संबंध में कौन सा कथन गलत दिया हुआ ये आपको बताना है। तो बाईस का तीन नंबर ये गलत दिया हुआ, बाकी सब सही है, मतलब शासक बनने से पूर्व वह मगध में अमात्य था, ये सही है। उसके शासनकाल में कौशल, वत्स, अवंती और कौशाम्बी मगध साम्राज्य के चार प्रमुख प्रदेश हुआ करते थे, ये भी सही है, ठीक है। और देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा एक उत्तर वैदिक काल का प्रमुख जन नहीं था, ये बताना है आपको, ठीक है।
तेईस का राइट आंसर जो होगा वो सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, पुराणों के अनुसार हर्यक वंश के शासकों में अंतिम प्रमुख शासक कौन था? तो चौबीस का राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा, नंदी वर्मन। नेक्स्ट कह रहा है कि बिंबिसार के शासनकाल में किस क्षेत्र में साम्राज्य विस्तार की प्रवृत्ति का विकास होता है? तो पच्चीस का राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा, उत्तरी भारत में। छब्बीस नंबर में आइए, मगध साम्राज्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। तो छब्बीस का डी नंबर इनमें से कोई नहीं, मतलब सभी सही है, ठीक है, देख लीजिएगा सब पढ़कर। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए सत्ताईस नंबर में। सत्ताईस नंबर में कह रहा नीचे कुछ शासकों और उनके पिता का युग्म दिया गया, इनमें से कौन सा सही सुमेलित है, कौन सही है ये बताना है। तो सत्ताईस का एक नंबर सही है, ठीक है, सत्ताईस मतलब प्रद्योत, तो ये पुनिक हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब आपके लिए होमवर्क रहा, आप बताइएगा कि सबके पिता का क्या नाम था, तो ये आप बताइएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो इसे आप बताइएगा, ठीक है। प्रद्योत के पिता थे पुनिक और उदयन के पिता बताइएगा, तो ऐसे इनका पिता था सहस्त्र सहस्त्रनिक, ठीक है। पिता का क्या नाम था? सहस्त्रनिक, उदयन के, ठीक है। शिशुनाग का खोज कर आप लोग बताइएगा, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा। और धनानंद के पिता तो खैर फेमस है महापद्म नंद, ठीक है, जिसने नंद वंश की स्थापना की थी, महापद्म नंद, तो ये नंद वंश के पिता हो गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं अट्ठाईस नंबर में। अट्ठाईस नंबर में कह रहा नंद वंश के संबंध में कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो अट्ठाईस नंबर का राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा, ठीक है। दो नंबर कहने का मतलब बौद्ध साहित्य के अनुसार धनानंद इस वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। आगे आपका कौन सा है, उनतीस नंबर है, ठीक है। कह रहा है कि निम्न में किस स्थान पर सिकंदर की मृत्यु हुई थी? तो उनतीस का राइट आंसर होगा तीन नंबर बेबीलोन, तैंतीस वर्ष की अवस्था में। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का परिणाम नहीं था? तो तीस का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। डी नंबर कहने का मतलब उसने भारत को यूनान की रियासत बनाया था, ये गलत है, बाकी सब सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। इकतीस नंबर में कह रहा है कि निम्न में किसने कल्प सूत्र की रचना किया? तो इकतीस का एक नंबर हो जाएगा भद्रबाहु। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से कौन सा एक युग में सही सुमेलित नहीं है? तो बत्तीस का डी नंबर हो जाएगा, ये सुम सुमेलित नहीं है, मतलब सही नहीं है, ठीक है। बाकी सब ठीक है, अंग, बिंबिसार, वैशाली, विजय, अजातशत्रु, अवंती, विजय, शिशुनाग। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए।
तैंतीस नंबर में कह रहा है कि यूनानी स्रोतों में अग्रमिज एवं जैन्द्रमिज मगध के किस शासक को कहा गया है? तो तैंतीस का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, धनानंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, निम्नलिखित में से अश्वघोष की रचना किसने किया था? तो चौंतीस का डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। अश्वघोष, ऐसे तो अश्वघोष का हम लोग क्या देखते हैं? बुद्ध चरित्र देखते हैं, ठीक है। बुद्ध चरित्र यानी अश्वघोष, ठीक है। तो सभी का योगदान था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मगध साम्राज्य के निम्न शासकों का सही कालानुक्रम बताना है। तो पैंतीस का राइट आंसर जो होगा वो तीन नंबर हो जाएगा। आगे आंसर है, ये देखिए तीन नंबर कहने का मतलब एक चार दो तीन, मतलब पहले उदयन, उसके बाद शिशुनाग, उसके बाद कालाशोक और उसके बाद सारिपुत्र, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीस नंबर में कह रहा है राजा बनने के पूर्व वह अंग का राजवा राज्यपाल था और उसे क्रिनिक नाम से जाना जाता था। तो यह कथन मगध के किस शासक से संबंधित है, ये आपको बताना है। तो छत्तीस का दो नंबर हो जाएगा, अजात शत्रु। नेक्स्ट कह रहा है निम्न में से किनका संबंध शिशुनाग वंश से था? तो सैंतीस का डी नंबर हो जाएगा। देखिए डी नंबर कहने का मतलब हो गया एक दो तीन चार पाँच सभी है, शिशुनाग, कालाशोक, भद्रसेन, नंदीवर्धन और कोरंड कोरंडवर्ण, ठीक है। तो ये सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, चलिए ये बताना है, ठीक है, महाजन पद और उसकी राजधानी बताना है, ठीक है। तो ये इस कौन सा इसका सही आंसर होगा अड़तीस का? तो आंसर तो इधर दिया हुआ है, मैं आपको आंसर दिखाता हूँ क्या कौन सा आंसर है। तो यहाँ पर देख लीजिए इसका अड़तीस का जो राइट आंसर जो होगा वो दो नंबर हो जाएगा, ठीक है, मिला लीजिएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न का सही क्रम बताइए कौन सा है। तो उनचालीस का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? उनचालीस का डी नंबर हो जाएगा। पहले हो जाएगा बुद्ध का जन्म, उसके बाद सिकंदर का पंजाब विजय, उसके बाद तीन नंबर अशोक का कलिंग विजय और लास्ट में कनिष्क का राज्यारोहण, ठीक है। चालीस नंबर पर बढ़िए, चालीस नंबर में फिर कह रहा है कि सही कालानुक्रम बताना है। तो चालीस का राइट आंसर जो होगा वो दो नंबर हो जाएगा, ठीक है। मतलब पहले चार आ जाएगा मेगास्थनीज का भारत यात्रा, उसके बाद कलिंग का युद्ध और उसके बाद शिशुनाग वंश, उसके बाद सिकंदर का आक्रमण। नेक्स्ट क्वेश्चन इकतालीस नंबर में कह रहा पश्चिम से पूरब की ओर स्थित महाजन पदों का सही क्रम में बताइए कौन सा इसका सही आंसर होगा। तो इकतालीस का जो राइट आंसर होगा वो दो नंबर हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच जैसे सजा हुआ वैसे ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा अपने पिता फिलिप की मृत्यु के बाद सिकंदर कहाँ का शासक बना था? तो बयालीस का तीन नंबर हो जाएगा मेसिडोनिया। तैतालीस नंबर में आइए, करा सिकंदर की सेना ने आगे बढ़ने से इनकार क्यों कर दिया? तो तैंतालीस का डी नंबर हो जाएगा सौभूति को विजित करने के बाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ, आ जाइए। करा तीन सौ छब्बीस से पच्चीस ईसा पूर्व में सिकंदर के आक्रमण के निम्न में से कौन से कौन कौन से प्रभाव हुए? तो ये आपको बताना है। तो चौवालीस का राइट आंसर जो होगा आगे देखिए इसका डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, डी नंबर आगे है। ठीक है, तो डी नंबर इसका है एक दो तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, यूनानी कला के सम्मिश्रण से कला कौन से कला का विकास हुआ है? तो पैंतालीस नंबर बताएगा, पैंतालीस नंबर क्या हो जाएगा बताइए, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो पैंतालीस का हो जाएगा गंधार कला शैली। नेक्स्ट कह रहा है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में किस महाजन पद की राजधानी का नाम महाभारत एवं पुराणों में मालिनी मिलता है? तो छियालीस का डी नंबर हो जाएगा अंग। सैंतालीस नंबर में कह रहा है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कौन कौन से राजतंत्र थे? तो ये बताना है। तो सैंतालीस का हो जाएगा डी नंबर अंग मगध काशी कौशल, अंग मगध काशी कौशल। नेक्स्ट कह रहा है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में चेदी महाजन पद की राजधानी कहाँ थी? तो अड़तालीस का तीन नंबर हो जाएगा सत्यवती। ठीक है, सत्यवती। नेक्स्ट छठी शताब्दी ईसा पूर्व में पूर्वी उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले स्थित था। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो उनचास का एक नंबर हो जाएगा मल्ल। पचास नंबर में आते हैं। पचास नंबर में करा छठी शताब्दी ईसा पूर्व में ऐसा कौन सा महाजन पद था जहां पहले राजतंत्र था किंतु बाद में गणतंत्र स्थापित हो गया? तो पचास का तीन नंबर हो जाएगा वज्जी। नेक्स्ट कह रहा है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रसिद्ध नगर काज कान्यकुब्ज किस राज्य में स्थित था? इक्यावन का डी हो जाएगा पांचाल। कह रहा है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में दक्षिण पश्चिम कश्मीर तथा तथा काफिरिस्तान मतलब अफगानिस्तान के किस भाग को मिलाकर किस महाजन पद का निर्माण किया गया था? तो बावन का हो जाएगा तीन नंबर कंपोज। नेक्स्ट आइए तिरपन और उसके बाद चौवन। तिरपन नंबर में कह रहा है हर्यक वंश के शासक कौन थे? तो ये आपको बताना है। तो तिरपन का सी नंबर हो जाएगा बिंबिसार, अजातशत्रु, अनिरुद्ध और नागदशक। सी नंबर इसका राइट आंसर है। ठीक है, और उसके बाद चौवन नंबर बताना है। चौवन नंबर का राइट आंसर का कौन सा हो जाएगा? अजातशत्रु के बाद मगध का शासक कौन बना? तो चौवन का हो जाएगा एक नंबर। इसका देखिए आंसर नीचे दिया हुआ है। ठीक है, इसका राइट आंसर जो होगा वो एक नंबर हो जाएगा यानी ए। ठीक है, उदयभद्र। नेक्स्ट आइए पचपन नंबर में।
गंगा और सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना किसने किया? तो पचपन का राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर उदयभद्र द्वारा। नेक्स्ट, शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन था? तो छप्पन का तीन नंबर नंदीवर्धन। आगे कह रहा छठी शताब्दी ईसा पूर्व में नेपाल के तलहटी तथा दक्षिण में सयांदिका नदी के मध्य स्थित जनपद कौन सा था? तो संतावन का दो नंबर हो जाएगा कौशल। नेक्स्ट करा अंगुत्तर निकाय में महाजन पदों की संख्या सोलह बताई गई है, निम्नलिखित में से महाजन पद में कौन सा समूह सत्य नहीं है? तो अंठावन का डी नंबर हो जाएगा लास्ट वाला, मतलब अंग मगध बच्छ लिखा हुआ है, बच्छ और कस्ता, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा निम्नलिखित में कौन सा राज्य आठ राज्यों का संघ हुआ करता था? तो उनसठ का तीन नंबर हो जाएगा बज्जी, ठीक है, आठ राज्यों का ये संघ हुआ करता था। नेक्स्ट कह रहा पुराणों के अनुसार शिशुनाग वंश के अंतिम राजा महानंद महानंदिन की शूद्र स्त्री के गर्भ से कौन उत्पन्न हुआ था? तो साठ का जो राइट आंसर होगा वो डी नंबर हो जाएगा महापद्मनंद, ठीक है। आगे आइए इकसठ नंबर में आइए। तो इकसठ नंबर में कह रहा है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में साधारणतः वार्षिक कर मतलब टैक्स कितना लिया जाता था? तो इकसठ का डी नंबर हो जाएगा एक बटा छः। नेक्स्ट कह रहा है बौद्ध तथा जैन दोनों ही धर्म में विश्वास करते हैं कि क्यों, मतलब वो बताना है। तो बासठ का एक नंबर हो जाएगा कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही है, मतलब इन दोनों पर यह विश्वास रखते थे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तिरसठ नंबर में कह रहा बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म और कहाँ हुआ था, दोनों बताना है, जगह और डेट। तो तिरसठ नंबर का बी नंबर हो जाएगा पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी। आगे कह रहा चौंसठ नंबर में शाक राजवंश के किस राजकुमार ने एक महान धर्म की स्थापना किया? तो चौंसठ का दो नंबर हो जाएगा, ठीक है, मतलब सिद्धार्थ। और पैंसठ नंबर में लास्ट आ जाइए, सारनाथ में अपना प्रथम प्रवचन किसने दिया? तो पैंसठ का महात्मा बुद्ध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। कह रहा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ था? तो छियासठ का एक नंबर बोध गया और निरंजना नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे। नेक्स्ट कह रहा गौतम बुद्ध के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सड़सठ का एक नंबर हो जाएगा, एक दो तीन सभी सही है। वे कर्म में विश्वास रखते थे, आत्मा का शरीर में परिवर्तन मानते थे और निर्वाण प्राप्ति में विश्वास रखते थे, ये सब सही है।
आगे कह रहा है अड़सठ नंबर में कि गौतम बुद्ध को बोध गया में ज्ञान प्राप्त हुआ, उन्होंने अपना पहला उपदेश सारनाथ में किस भाषा में दिया था? अड़सठ का राइट आंसर होगा वो तीन नंबर हो जाएगा पाली। आगे कह रहा बुद्ध के अनुसार निर्वाण प्राप्त किया जा सकता है, तो उनहत्तर का राइट आंसर होगा वो एक नंबर इच्छाओं को कम करके। नेक्स्ट कह रहा है कि गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के पहले पहले बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए निम्न में से किसे नॉमिनेट किया, किसे नामित किया? तो सत्तर का एक नंबर हो जाएगा आनंद, जो उनके प्रिय शिष्य भी थे। गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया? तो इकहत्तर का तीन नंबर हो जाएगा कुशीनगर, जो कि यूपी में फिलहाल अभी पड़ता है। नेक्स्ट कह रहा प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो बहत्तर का राइट आंसर जो होगा वो तीन नंबर हो जाएगा राजगृह। नेक्स्ट कह रहा द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो तिहत्तर का दो नंबर हो जाएगा वैशाली। ठीक है, चौहत्तर नंबर में कह रहा है कि बौद्ध धर्म दो शाखाओं में बट गया, हीनयान और महायान। तो महायान समर्थकों के अनुसार कौन सा सही है? तो चौहत्तर का एक नंबर हो जाएगा बुद्ध की भक्ति करने से निर्वाण प्राप्त कर सकता है, तो ये सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर निम्नलिखित में से कौन सा है? तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो पचहत्तर का तीन नंबर हो जाएगा देवी देवताओं की पूजा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। आगे देखिए कह रहा है किस भाषा का ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया है? तो छिहत्तर का बताना है, छिहत्तर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा पाली। नेक्स्ट कह रहा है कि मृगदाव यानी सारनाथ में बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उपदेश किस नाम से जाना जाता है? तो सतहत्तर का दो नंबर हो जाएगा धर्म चक्र प्रवर्तन। अठहत्तर नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा ग्रंथ बुद्ध से संबंधित है, ये आपको बताना है। अठहत्तर का एक नंबर हो जाएगा जातक कथा। नेक्स्ट कह रहा है कि जैन मत के प्रवर्तक वर्धमान महावीर का जन्म कब और कहाँ हुआ? उन्यासी का एक नंबर हो जाएगा छठी शताब्दी ईसा पूर्व वैशाली के पास। अस्सी नंबर क्वेश्चन आ जाइए, ये ऑब्जेक्टिव टाइप का, ठीक है, हल्का हल्का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए एक आगे कह रहा है कि वर्धमान महावीर का संबंध किस गणतंत्र से था? तो अस्सी का हो जाएगा डी नंबर, किसी से भी नहीं था, इनमें से कहीं किसी से भी नहीं है, ठीक है। तो क्या है तो वो आप बताइएगा क्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, तो बताइएगा ये कि कौन गणतंत्र से संबंधित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही इसमें अगर देगा तो खोज कर इसे बताइएगा, लेकिन होगा कौन? वैशाली, ठीक है। आप भी खोज कर बताइएगा वैशाली गणतंत्र। आगे करा महावीर का जन्म किस नाम के क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो इक्यासी का दो नंबर हो जाएगा ज्ञात्रिक। नेक्स्ट करा वर्धमान महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो बैरासी का तीन नंबर हो जाएगा वैशाली।
आगे कह रहा है कि जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? तो तिरासी का तीन नंबर हो जाएगा महावीर। नेक्स्ट कह रहा है तीर्थंकर मतलब तीर्थकर कौन से धर्म से संबंधित है? तो चौरासी का डी नंबर हो जाएगा जैन से, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़िए, पचासी नंबर में कह रहा निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो पचासी का तीन नंबर सही है, केवल तीन, मतलब तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ बनारस से थे, तो ये सब सही है, ठीक है। चलिए आगे कह रहा है क्या चीज़, ध्यान दीजिए, निम्नलिखित स्थानों में किस स्थान पर महावीर को महापरिनिर्वाण हुआ था? तो ये बताना है छियासी का, तो छियासी का हो जाएगा डी नंबर पावापुरी, जो कि बिहार में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया ये। आगे ध्यान दीजिए, जैन धर्म के द्वितीय संगीति कहाँ हुआ था? ये जैन धर्म के बारे में बताना है। तो सतासी का दो नंबर हो जाएगा बल्लभी यानी गुजरात में। नेक्स्ट कह रहा है जैन साहित्य का संकलन निम्न में से किस भाषा एवं लिपि में की गई है? तो अट्ठासी का हो जाएगा दो नंबर प्राकृत या फिर अर्धमागधी। नेक्स्ट कह रहा है जियो और जीनो दो किसने कहा था? तो नवासी का एक नंबर हो जाएगा महावीर स्वामी, ठीक है। नब्बे में आ जाइए, नब्बे में क्या कह रहा है, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान को क्या कहा जाता है? तो नब्बे का तीन नंबर हो जाएगा कैवल्य। नेक्स्ट आइए, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु कौन सा है? तो इक्यानवे का तीन नंबर हो जाएगा अहिंसा। नेक्स्ट कह रहा है कि जैन धर्म में श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजना विभाजित हो गया था? तो बानवे का बानवे का जो हो जाएगा वो एक नंबर चंद्रगुप्त मौर्य के समय। तिरानवे में बताना, तिरानवे का, ठीक, अच्छा क्वेश्चन है। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो तिरानवे का जो हो जाएगा वो दो नंबर हो जाएगा, ठीक है। तिरानवे का कौन सा है? दो नंबर है, ठीक है। तो इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए चौरानवे। चौरानवे नंबर में बताना है, ठीक है, बुद्ध से जीवन से संबंधित बातें, और दूसरा नंबर स्थल लिखा हुआ है। तो बताइए चौरानवे का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो चौरानवे का ठीक है एक दो तीन चार, ठीक है। जन्म स्थान लुम्बिनी, ज्ञान की प्राप्ति बोध गया, प्रथम उपदेश सारनाथ और निर्वाण की प्राप्ति कुशीनगर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, आगे इधर आइए, आगे बताइएगा निम्न में से कौन सा गलत की पहचान करना है कि कौन सा इनमें से गलत है। तो बताइए पंचानवे का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो पंचानवे का जो हो जाएगा वो दो नंबर हो जाएगा, स्थिर वीरवाद जैनों की एक शाखा है, तो ये गलती है, ठीक है। आगे कह रहा है निम्न में से कौन से धर्म पुनर्जन्म में विश्वास रखते हैं? तो छियानवे का बताइएगा, तो छियानवे का एक नंबर हो जाएगा एक दो तीन हिंदू धर्म, दो बौद्ध धर्म और तीन जैन धर्म, ठीक है।
संतानवे में आइए, बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया है, तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो संतानवे का दो नंबर हो जाएगा, बुद्ध के शिक्षाओं के समाकलन तथा विवादों के निपटारों के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कौन सा कारक बौद्ध धर्म के पतन में सहायक था। तो अंठानवे का दो नंबर हो जाएगा, देख लीजिए दो नंबर में क्या दिया है, दो नंबर में एक तीन चार पाँच, ठीक है, सिर्फ दो को छोड़कर, मतलब बौद्ध धर्म का संगठन, फिर तीन नंबर विदेशी आक्रमण, फिर चार नंबर राजकीय संरक्षण की समाप्ति और बौद्ध संघों के असमर्थता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब लास्ट ही एक सौ दो क्वेश्चन टोटल होगा इसमें। आगे करा बौद्ध संगीतियों के चार आयोजकों का निम्न में से सही कालानुक्रम बताना है। तो निन्यानवे का जरा राइट आंसर हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा, पहले अजातशत्रु, उसके बाद कालाशोक, उसके बाद अशोक और लास्ट में कनिष्क। ठीक है, चलिए आगे आइए। अब देखिए इसका सूत्र याद रखिएगा, फॉर्मूला जिसे आप बोलते हो ना ट्रिक, ठीक है, आर भी पी के, मतलब चारों बौद्ध संगीति हुआ था तो कौन कहाँ कहाँ हुआ था, तो आर से हो गया राजगीर, भी से हो गया वैशाली और पी से हो गया पाटलिपुत्र और के से हो गया कश्मीर यानी कुंडलवन। ठीक है, तो आर भी पी के इसका ट्रिक है। और राजा कौन कौन हो जाएगा, तो राजा अजातशत्रु, ठीक है, उसके बाद कालाशोक, अशोक और कनिष्क। ठीक है, सौ नंबर में कह रहा है कि निम्न में कौन सा एक त्रिपिटक का अंग नहीं है, नहीं था, तो सौ का एक नंबर हो जाएगा जातक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, एक सौ एक है और एक सौ दो है। कह रहा बौद्ध धर्म का संपूर्ण सार निम्न में से किसमें निहित है, तो एक सौ एक का एक नंबर हो जाएगा चार आर्य सत्य में। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन इसमें है कि निम्न में कौन से भिक्षु बुद्ध के समकालीन थे, तो बताइए कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, तो डी नंबर हो जाएगा सभी, सारिपुत्र, मोग, मोगली, मोग, मोगगलान, महाकश्यप, आनंद, उपाली और अनिरुद्ध। ठीक है, तो ये आपका सेट कंप्लीट हो गया है। ये पूरा आपका जो एंशिएंट हिस्ट्री का जो मेन मेन टॉपिक था तो वो सबको इसमें कवर किया गया है। ठीक है, बाकी आप बताइएगा कुछ क्वेरी वगैरह है, तब तक हम लोग वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।